नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? मैं हूं अन, आपका होस्ट, और आप देख रहे हैं our end user book. आज जो प्रोडक्ट मेरे हाथ में है वो KISSAN SQUASH का लेमन फ्लेवर है। मैं इससे पहले mix fruit, my favourite grape, pineapple, mango, इस सब का रिव्यू कर चुका हूं और जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन और ऊपर कार्ड में आपको मिल जाएगा, आप उन, उस सबको ज़रूर देखना। यहाँ पे लिखा गया है KISSAN SQUASH LEMON और यहाँ पे लिखा गया है 100 percent real fruit से बना है। कितना 100 परसेंट रियल है मैं आपको एंड में बताऊंगा। अ, पहले देख लेते हैं यहाँ पे और क्या कुछ लिखा गया है। यहाँ पे लिखा हुआ है कि सिंस 1934। यहाँ पे और कुछ नहीं, बड़ा बड़ा नींबू का तस्वीर है। आपको शायद लग रहा है ये बहुत अच्छा है, जो भी है मैं आपको वो मेरा ओपिनियन डिटेल्स में एंड में बताऊंगा, वीडियो को प्लीज़ देखते रहना। यहाँ पे लिखा गया है पर सर्विंग 200 एम एल और उसके हिसाब से कैलोरी है 100 और 5% जी डी ए के हिसाब से। ये फ्लेवर टू फ्लेवर वेरी कर रहा है। मैं जब मिक्स फ्रूट का कर रहा था उसमें देख, उसमें थोड़ा चेंजेस था, आप देख सकते हैं यहाँ पे ऑलमोस्ट 103 था और यहाँ पे यहाँ ये 100 हो गया। फ्लेवर टू फ्लेवर ये वेरी कर रहा है, वो मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो का अलग से आप देख सकते हैं। इसका जो नेट क्वांटिटी है आप देख सकते हैं ये 750 एम एल है और ये हिंदुस्तान यूनिलीवर का है। इसका जो प्राइस है ये 140 एम आर पी है, मगर ये आसानी से आपको ऑनलाइन स्टोर में 135, 125 इससे इसके आसपास मिल जाएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन में इसका बेस्ट बाय लिंक है, आप चाहे तो वहाँ से खरीद सकते हैं। इसका जो मैन्युफैक्चरिंग डेट है आप देख सकते हैं ट्वेल्व फोर वन सेवन लिखा गया है। इसका जो कस्टमर केयर का नंबर यह भी लिखा गया है। इसमें न्यूट्रिशन के बारे में जो इन्फॉर्मेशन है यहाँ पे दिया गया है, आप देख सकते हैं। यहाँ पे एनर्जी सबसे पहले यह जीडीए के हिसाब से है, इसके बाद है पर हंड्रेड एम एल के हिसाब से और पर सर्विंग के हिसाब से। पर सर्विंग का मतलब यहाँ पे लिखा गया है fifty M L is equal to two hundred M L drink, यानी फिफ्टी एम एल के आसपास के हिसाब से है। एनर्जी यहाँ पे कैलोरी पे है two hundred M L, hundred M L के हिसाब से और पर सर्विंग में 100। प्रोटीन ग्राम में दिया गया है, प्रोटीन बिल्कुल ना के बराबर है 0.1 और 0.1। कार्बोहाइड्रेट यहाँ पे कार्बोहाइड्रेट है, आप देख सकते हैं कार्बोहाइड्रेट यहाँ पे है 50.7 ग्राम और यहाँ पे पर सर्विंग में 25.3 ग्राम। शुगर है इसमें, आप शुगर देख सकते हैं 49.5। तो जिन लोगों का डायबिटीज़ है, जिन लोगों का शुगर का प्रॉब्लम है, वो इसको यूज़ नहीं कर सकते हैं। सॉरी फॉर you guys. यहाँ पे डाइट फाइबर है, बिल्कुल ना के बराबर है, 0.1 समथिंग। आप यहाँ पे देख सकते हैं फैट भी नील है और ट्रांस फैट और सैचुरेटेड फैट बिल्कुल नील है। सोडियम यहाँ पे दिया गया है, वो भी एम जी में 67.6 एम जी और 33.7 एम जी। और यहाँ पे पोटेशियम भी है, वो भी एम जी में है, 36.2 और 18.1। आप देख सकते हैं ये एडल्ट का जो गाइडलाइन रेशियो है वो कैलोरी अमाउंट 2000 कैलोरी, ठीक है। अब इसका महत्वपूर्ण बात हम करते हैं, इसके इंग्रेडिएंट्स इसमें क्या-क्या है।
देखिए, ये जो बड़ा बोतल है, ये बिल्कुल ऐसा मत सोचिए ये मिक्सर में बनाया गया है, पूरा यहाँ पे लेमन खींच के निकाला गया है, ऐसा कुछ नहीं। इसके साथ सबसे पहले इसमें शुगर और वाटर मिला हुआ है, उसके बाद LEMON JUICE है ट्वेंटी, ट्वेंटी सिक्स परसेंट। तो ये पूरा बॉटल में ट्वेंटी सिक्स परसेंट यहाँ पे LEMON JUICE है। ये 100% जो रियल फ्रूट यहाँ पे लिखा गया था उसके हिसाब है 26%। और यहाँ पे आप आ, देख सकते हैं इंग्रेडिएंट्स में एसिडिटी रेगुलेटर है, आप देख सकते हैं ये थोड़ा पोटेशियम सॉल्ट का भी इस्तेमाल किया गया है, ठीक है। और कुछ नहीं है, आप वीडियो को थोड़ा पॉज करके देख लीजिए। यहाँ पे ऊपर में जिक्र किया गया इसके बारे में, ये रियल LEMON JUICE है, ये बड़ा मस्त कर देगा आपको, रिफ्रेशिंग है, चुस्त फूड बना देगा। और इसका जो और भी फ्लेवर में मिलता है जिसका रिव्यू मैं पहले ही कर चुका हूँ, नीचे डिस्क्रिप्शन ऊपर कार्ट में लिंक है, इसका भी यहाँ पे जिक्र किया गया है। इसको कैसे मिलाना है, सबसे बड़ा महत्वपूर्ण बात जो मैं आपको प्रैक्टिकली दिखाऊंगा, एक्यूरेट रेशियो कैसे आप पा सकते हैं। यहाँ पे किसान ने बताया है कि 1 part of squash and 3 part of chilled water और सोडा, सब सोडा का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये मिलाइए और ये बन गया आपका LEMON JUICE। यहाँ पे एफ एस एस ए आई द्वारा अप्रूव है, इसका लाइसेंस नंबर भी है। अब मैं आपको बताऊंगा, यहाँ पे जो ग्रीन कलर का सिंबल है इससे पता चलता है बिल्कुल भेज है। अब मैं आपको बताऊंगा इसको कैसे एक्यूरेटली मिक्स करना है और इसके बारे में मेरा अपना राय कितना है, ठीक है। मैं आपको अब मिक्स करके इसको दिखा रहा हूँ, आप थोड़ा ध्यानपूर्वक देखिए। इसको अच्छी तरीके से सही अमाउंट में अगर आप मिक्स करना चाहते हैं तो आपको लगेगा एक मेजरमेंट कैप, जो आसानी से किसी सर्दी खांसी के दवाई के साथ आता है, दूसरे दवाई के साथ आते हैं मेजरमेंट कैप। ये मेरे पास जो कैप है ये 15 एम एल का है। सबसे पहले आपको क्या करना है, एक छोटा सा ग्लास लेना है। आ, ग्लास में क्या करना है, lemon squash को यहाँ पे मेजरमेंट के हिसाब से लेना है। पहले इसको आप अच्छी तरीके से सेक कर लीजिए। सेक करने के बाद आप ढक्कन खोलिए, मैं पहले ही बहुत यूज़ कर चुका हूँ। आ, सेक करने के बाद इसको पहले 15 एम एल पूरा, यानी भरा भरा इसको 15 एम एल, आ, लीजिए। आ, देखिए मैं 15 एम एल ले रहा हूँ। इसका थोड़ा कलर देख लीजिए, आ, क्या है, बिल्कुल नींबू की जो पानी होता है उसके तरह ही है। इसको 15 एम एल मैंने इसको मिला दिया। फिर क्या करना है, इसके साथ और मुझे 10 एम एल ऐड करना है। देखिए 15 M L plus 10 M L जिसको मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया, हो गया। तो ये जो मेजरमेंट है 15 एम एल प्लस 10 एम एल, तो यही जो मेजरमेंट है इसके लिए बहुत एक्यूरेट और अच्छा है। तो इसके बाद हम इसके साथ वाटर ऐड करेंगे, थोड़ा सा वाटर इसमें डाल लेते हैं। चलिए पानी मैंने इसके साथ मिला लिया। अब इसके साथ मैं थोड़ा दो चार आइस क्यूब ऐड कर देता हूँ। देखिए मेरे पास आइस क्यूब है, मैंने आइस क्यूब इसको ऐड कर दिया। थोड़ा इस चम्मच की मदद से इसको घोल लीजिए। आइस क्यूब से पहले ही आप घोल सकते हैं तो अच्छी तरीके से मिक्स्ड हो जाएगा। अब इसका कलर देखिए, बिल्कुल कलर कैसा है, बिल्कुल LEMON JUICE की तरह ही आपको शायद लग रहा है, कैमरे में फोकस हो रहा है, आप देख सकते हैं ये फोकस हो गया। अब मैं इसका टेस्ट बताऊंगा आपको।
आह, देखिए टेस्ट बिल्कुल LEMON JUICE की तरह ही है, मगर एज ए फ्लेवर मुझे लेमन पर्सनली इतना अच्छा पसंदीदा नहीं है। मैं एक चीज़ आपको बता रहा हूँ, इसका जो फ्लेवर है ऑलमोस्ट एक्यूरेट टू लिम्का है। लिम्का की तरह एक्यूरेट इसका फ्लेवर है। अगर आपको लेमन पसंद है तो आप यूज़ कर सकते हैं, मगर मुझे as a flavour lemon mix fruit जो भी है एज ए फ्लेवर मुझसे जो ग्रेप फ्लेवर है वही मुझे अच्छा लगा और मैं हर वक्त लोगों को ग्रेप का ही रिकमेंडेशन करती हूँ। अगर आप लेमन यूज़ कर सकते हैं कोई बात नहीं, आप खरीद सकते हैं, नीचे बेस्ट बाय लिंक है, मगर मुझे लेमन 10 में से मैं लेमन को 7 दूंगा और 100 में से मैं 70 दूंगा इसको। इसका टेस्ट एक्यूरेट लिम्का की तरह ही है, आप इसको बेशक खरीद सकते हैं। वीडियो को इतना वक्त तक देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। वीडियो को अच्छा लगे तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना और इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना। हम फिर मिलेंगे बहुत जल्दी आपके साथ इसी चैनल में। नमस्कार।